दोस्तों एक्सेल के एक और पावरफुल वीडियो में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम कवर करेंगे data tab. Data tab Excel का एक one of the important term है और साथ ही इसके जितने सारे ऑप्शंस है वो काफी ज्यादा यूजफुल है, जो कि हर एक एक्सेल यूजर को आने चाहिए। आज के इस वीडियो में हम data tab से रिलेटेड जितने भी ऑप्शंस है, चाहे मैं बात करूं advance filter की, डेटा वैलिडेशन की, फोरकास्ट रिपोर्ट की, consolidate, get and transform data, जितना कुछ है सब कुछ इस एक वीडियो में ही कवर होने वाला है। जाहिर सी बात है दोस्तों कि वीडियो थोड़ी सी लंबे होने वाली है, बट आपको प्रॉपर डेडिकेट होकर इस वीडियो को देखना है। And I am telling you कि इस वीडियो को देखने के बाद data tab आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, क्योंकि आपको पता है कि वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगने वाला है, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना और एक कमेंट जरूर करना कि वीडियो का जो कॉन्सेप्ट है वो आपको समझ में आया या नहीं। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि वीडियो आपके लिए फुल ऑफ इंफॉर्मेशन होने वाला है। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मली आ जाता है कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे हर एक टर्म को समझने के लिए, जैसे आप यहाँ नीचे देख पा रहे होंगे filter, text to column, flash fill, जितने भी मैं टर्म्स की बात करूं उन सब के ऊपर हम अलग-अलग इंडिविजुअल प्रैक्टिकल देखने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे इस टर्म से, जो कि है गेट एंड ट्रांसफॉर्म डेटा। सबसे पहले इसका मतलब समझो आप क्या है, गेट एंड ट्रांसफॉर्म डेटा मतलब डेटा को कहीं से उठाना है और फिर उसको ट्रांसफॉर्म करना है किसी नए रूप में। सबसे पहले यहाँ पे समझते हैं पहले ऑप्शन को, जो कि है फ्रॉम टेक्स्ट या सी एस वी। इसका मतलब क्या होता है, तो आप जब इस पे माउस लेके जाओगे तभी आपको शो करेगा कि या तो आपका डेटा टेक्स्ट में हो या फिर कोमा सेपरेटेड वैल्यू फॉर्म में हो या फिर स्पेस फॉर्म में हो। तो सी एस वी का मतलब क्या है, कोमा सेपरेटेड वैल्यू। एग्जाम्पल के लिए आप ऑन स्क्रीन देखो कि मैंने यहाँ पे एम्प्लॉय का डेटा क्रिएट किया हुआ है नोटपैड में। तो आप यहाँ पे नोटिस करो कि मैंने इस डेटा को कैसे अलग किया हुआ है, यहाँ पे कोमा की मदद से अलग किया हुआ है। Employee name, comma designation, comma salary, Rajesh comma manager comma उसकी सैलरी। तो इस तरीके से यहाँ पे जो हमारा डेटा है वो क्या है, सी एस वी फॉर्म में है, यानी कि कोमा सेपरेटेड फॉर्म में है। अब यहाँ पे हम करने क्या वाले हैं, हम यहाँ पे आते हैं दोबारा एक्सेल फाइल में और यहाँ पे जो सबसे पहला ऑप्शन है फ्रॉम टेक्स्ट या सी एस वी। तो बेसिकली क्या होता है कि जब भी आप कई बार आपको नोटपैड की फाइल भेज दी जाएगी जिसमें आपको डेटा लिख के दे दिया गया है, या फिर मान लो कि आप ऑनलाइन डेटा कॉपी कर रहे हो तो वो भी आपका जो है वो कोमा फॉर्मेट में आपको मिल सकता है। तो आप सिंपली क्या करोगे, जब इस पे क्लिक करोगे तो कंप्यूटर की सारी लोकेशंस जो है वो आपके सामने खुल जाएगी कुछ इस तरीके से। अब बेसिकली मैंने जो फाइल रखा है वो कहाँ रखा है, डेस्कटॉप पे। हम जाएंगे डेस्कटॉप पे, उस फाइल को हमने सेलेक्ट किया और हम करेंगे इसको इंपोर्ट। जैसे मैं इंपोर्ट पे क्लिक करूंगा आप देखेंगे कि ये उस जो टेक्स्ट फाइल है उसके साथ कनेक्ट होगा और उसका जो ये फॉर्मेट है कि वो जो डेटा है जो कोमा के थ्रू सेपरेट है उसको हमने गेट कर लिया, यहाँ पे देखो गेट किया और फिर हमने उसको ट्रांसफॉर्म कर दिया एक प्रॉपर डेटा टेबल फॉर्मेट में, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। इसके बाद हमें सिंपली क्या करना है, हमें लोड पे क्लिक करना है। जैसे आप लोड पे क्लिक करोगे आप देखोगे कि यहाँ पे जो क्वेरीज एंड कनेक्शन है उसमें यहाँ शो कर रहा है एम्प्लॉय डेटा, जिसमें चार रोज हैं लोड हुए हैं, आप देख पा रहे हो।
और वो जो डेटा है वो आपको प्रॉपर एक टेबल फॉर्मेट में विद फिल्टरेशन और जितने भी टर्म्स है उसके साथ वो डेटा यहाँ पर आ जाता है। तो सबसे पहले क्या हुआ कि हमने डेटा को गेट किया, मतलब डेटा लिया और उसे ट्रांसफॉर्म कर दिया एक नए फॉर्मेट में। सो आई होप कि अब ये जो यहाँ पे टर्म है गेट एंड ट्रांसफॉर्म डेटा वो आपको क्लियर हो गया। अब दूसरा टर्म आता है यहाँ पे फ्रॉम वेब। मान लो कि आप ऑनलाइन कोई काम कर रहे हो या फिर ऑनलाइन आपको ऑफिस कोलीग ने बोला है कि यहाँ से डेटा आपको उठा के ट्रांसफॉर्म करके भेजना है। तो अब यहाँ पे होगा क्या कि ऑनलाइन जो भी पोर्टल्स है, कोई वेबसाइट है कंपनी की या फिर कोई दूसरा पोर्टल है, वहां पे जाके आपको लिंक कॉपी करना पड़ेगा और उसके थ्रू आपको यहाँ पे डेटा लाना पड़ेगा। कैसे मैं समझाता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे आते हैं गूगल पे और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, एक कॉमन टर्म लिख लेते हैं ताकि आपको भी प्रैक्टिस करने में ईजी हो। तो मैंने यहाँ पे लिखा है नरेंद्र मोदी और यहाँ पे नरेंद्र मोदी विकिपीडिया, मैंने इस पे क्लिक किया तो यहाँ पे बहुत सारा डेटा है इनसे रिलेटेड जो कि हमें टेबल फॉर्मेट में भी मिल जाएगा और सिंपल फॉर्मेट में भी। तो हम क्या करेंगे, ये जो ऊपर वाला यूआरएल है, ये जो आप देख रहे हो, इसको हमने किया कॉपी। कॉपी करने के बाद हम यहाँ पे आएंगे अपनी एक्सेल फाइल में और यहाँ पे हमें डेटा उठाना है वेब से, तो हमें फ्रॉम वेब पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये पूछ रहा है यूआरएल, तो जो यूआरएल वहां से कॉपी किया है उसको कंट्रोल we की मदद से हम यहाँ पे पेस्ट करेंगे और मैंने किया ओके। अब जैसे आप ओके करोगे उस पूरी साइट का जो डेटा है वो ये लोड लेगा और उससे रिलेटेड जितने भी टर्म्स है वो आपको यहाँ पे शो करेगा। आप देख रहे हो यहाँ पे क्या कर रहा है कि ये उसे लोड ले रहा है। अब यहाँ पे देखो डॉक्यूमेंट करके एक ऑप्शन आया है, जब मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो ये सिर्फ सिंपल डेटा है, नल। इसके बाद इलेक्शन रिजल्ट पे जब मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझे शो कर रहा है कि 2002 में वो दो जगह पे थे, एक राजकोट में और एक मणिनगर में, और भारतीय जनता पार्टी उससे रिलेटेड जो जो डेटा है सब यहाँ पे। इसके अलावा 2007 में क्या था, 2012 में क्या था, 2014 में सब कुछ है यहाँ पे। तो डेटा हमने वहां से उठाया और एक प्रॉपर फॉर्मेट में हमें यहाँ पे मिल गया, मतलब गेट हुआ डेटा फिर ट्रांसफॉर्म हो गया। इसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पे लोड पे क्लिक किया। जैसे आप लोड पे क्लिक करोगे वो डेटा यहाँ पे प्रॉपर ट्रांसफॉर्म होके एक अच्छे फॉर्मेट में ऑन स्क्रीन एक्सेल पे आ जाएगा, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो, जो कि आपके सामने है। और अब इस डेटा को आप इजीली एडजस्ट कर सकते हो, इजीली फिल्टर कर सकते हो और अच्छे से मैनेज कर सकते हो। सो आई होप कि ये दोनों टर्म आप समझ गए होंगे कि अगर आपको डेटा लेना है नॉर्मल टेक्स्ट से या फिर कोई नोटपैड पे फाइल है सीएसवी फॉर्मेट में, स्पेस फॉर्मेट में, तो आप ले सकते हो फ्रॉम टेक्स्ट या सीएसवी से। दूसरा टर्म क्या है कि यहाँ पे अगर मैं बात करूँ फ्रॉम वेब, तो अगर ऑनलाइन आपको कोई भी डेटा उठाना है तो आप फ्रॉम वेब से डेटा ले सकते हो। अब यहाँ पे नेक्स्ट टर्म है फ्रॉम टेबल या रेंज। एग्जाम्पल के लिए अभी आप नीचे देख रहे हो तो ये भी एक तरीके का टेबल ही है, ये जो डेटा है वो क्या है, एक तरीके का टेबल ही है। तो हम यहीं से डेटा उठा लेते हैं। तो मैंने किया फ्रॉम टेबल, तो फ्रॉम टेबल पे जब मैं क्लिक करता हूँ, मैंने डेटा को सेलेक्ट किया, फिर फ्रॉम टेबल पे क्लिक किया, तो यहाँ पे मेरे पास ये कुछ आ जाएगा इस तरीके के व्यू में। आप देख रहे हो ये वाला कॉलम है, ये मुझे नहीं चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे रिमूव कॉलम पे क्लिक करेंगे तो वो वाला कॉलम यहाँ से हट गया।
ये वाला कॉलम नहीं चाहिए तो मैंने क्या किया, यहाँ पे रिमूव कॉलम पे क्लिक कर दिया। ट्रांसफॉर्म करने के बाद आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ पे इसे क्लोज करना है और यहाँ पे कीप पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कीप पे क्लिक करोगे आप देखो कि जितने भी एक्स्ट्रा कॉलम आ रहे थे जिन्हें अभी हमने डिलीट किया वो यहाँ से हट गए हैं और उसके बाद एक प्रॉपर वे में हमारे पास यहाँ पे डेटा आ गया है। सो आई होप कि ये तीनों टर्म आपको क्लियर हो गए होंगे, जो कि आपने देखा पहला है फ्रॉम टेक्स्ट, फ्रॉम वेब और फ्रॉम टेबल। अब यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, जो कि है रिसेंट सोर्सेज। जब आप इस पे क्लिक करोगे तो ये आपको पूरा एक वो बता देगा कि आपने कहाँ कहाँ से सोर्सेज को लिंक किया था। जैसे सबसे पहले आप देखो अभी रिसेंटली हमने क्या किया, जो विकीपीडिया से हमने श्री नरेंद्र मोदी का डेटा है वो यहाँ पे हमने गेट किया और ट्रांसफॉर्म किया। इससे पहले हमने एम्प्लॉय डेटा करके जो हमारा नोटपैड में फाइल था वहां से डेटा को पिक किया और ट्रांसफॉर्म किया। तो ये बेसिकली क्या करता है, जो जो सोर्सेस आपने यूज किए हैं वो आपको यहाँ पे शो कर देता है। सो आई होप कि गेट एंड ट्रांसफॉर्म डेटा से रिलेटेड जो ये ऑप्शंस है वो आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर मैं गेट डेटा की बात करूं तो वही सब जो ऑप्शन है जो वहां पे एक मैनुअल तौर पे है वो यहाँ पे आपको ग्रुप कोलैबोरेशन में मिल जाता है। जैसे फ्रॉम फाइल में देखोगे तो वही ऑप्शन है, वर्कबुक के थ्रू, ये थ्रू। तो बेसिकली मतलब यही है कि आपको यहाँ पे डेटा को गेट करना है अलग अलग सोर्सेस से और फिर उसे ट्रांसफॉर्म कर लेना है, सिंपल। अब यहाँ पे बात करते हैं existing connection. Basically queries and connection तो आप समझ गए होंगे, ये भी आपने जितना कनेक्शन बिल्ड किया है, जैसे आप डेटा वेब से लेके आ रहे हो, कहीं से लेके आ रहे हो, तो यहाँ पे देखो साइड में शो कर रहा है, मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे बड़ा करके शो करता हूँ। तो यहाँ पे देखो क्वायरीज एंड कनेक्शन में शो कर रहा है कि आपने तीन क्वायरीज ली है, एक एम्प्लॉय डेटा का था, एक इलेक्शन रिजल्ट का था और दोबारा इलेक्शन रिजल्ट का डेटा है जो कि आपने फ्रॉम टेबल से लिया था। तो यहाँ पे ये बेसिकली हमें शो कर रहा है इनका कनेक्शन कैसे कैसे क्या है वो हमें शो कर रहा है। तो ये जो क्वायरीज एंड कनेक्शन है वो बेसिकली इसी के लिए है कि आप कनेक्शन कहाँ कहाँ बिल्ड कर रहे हो। लेकिन इसको हम थोड़ा ब्रीफ में समझ लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं एग्जिस्टिंग कनेक्शन की, ठीक है, कि एग्जिस्टिंग कनेक्शन का क्या यूज है। देखो इस पॉइंट को ध्यान से समझना। एग्जिस्टिंग कनेक्शन से क्या कर सकते हो कि आप इस शीट का या फिर मैं बोलूं इस वर्कबुक का कनेक्शन दूसरी वर्कबुक से कर सकते हो और उसके डेटा को अपने हिसाब से यहाँ पे ट्रांसफॉर्म या फिर रिप्रेजेंट कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए मान लो मेरे पास एक अटेंडेंस शीट का डेटा है, मेरे पास अटेंडेंस रिपोर्ट है एम्प्लॉयज की। अब मैं चाह रहा हूँ वो जो डेटा है वो है सिंपल, मैं यहाँ पे लेके आता हूँ और उसे ले लेता हूँ पाइवट टेबल में या फिर टेबल फॉर्मेट में। तो वो काम आप कर सकते हो एग्जिस्टिंग कनेक्शन से। कैसे? मैं क्लिक करता हूँ एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे और पहले तो मैं यहाँ पे सिलेक्शन यहाँ रख लेता हूँ ताकि टॉप में आए डेटा। हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया और एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे क्लिक किया। मैं क्लिक करता हूँ ब्राउज फॉर मोर। ऑलरेडी जो मैंने किया है उसको हम यहाँ पिक नहीं कर रहे, बिल्कुल स्टार्टिंग से समझ रहे हैं। तो ब्राउज फॉर मोर पे हम क्लिक करेंगे, कंप्यूटर के सभी लोकेशंस आपके सामने खुल जाएंगे। मेरी जो फाइल है वो मैंने रखी है डॉक्यूमेंट में, जो कि है अटेंडेंस शीट डेटा। मैंने इसको सेलेक्ट किया और किया ओपन। ओपन करने के बाद ये दिखा रहा है कि इसमें एक शीट है, हमें यही वाली शीट चाहिए, हमने किया ओके। अब ये कह रहा है ये जो डेटा है जो आप इंपोर्ट कर रहे हो, जो आप अटेंडेंस शीट से उठा रहे हो, वो आपको कैसे फॉर्मेट में चाहिए, टेबल में चाहिए, पाइवट टेबल रिपोर्ट में चाहिए या फिर किसी और फॉर्मेट में। तो मैंने बोला मुझे चाहिए डेटा पाइवट टेबल रिपोर्ट में। मैंने इसको सेलेक्ट किया और कर दिया ओके।
अब इसका फायदा क्या है, तो इस पॉइंट पे ध्यान देना। बेसिकली आप देखो कि ये जो अटेंडेंस शीट है वो काफी ज्यादा बड़ी है, आप यहाँ पे देख पा रहे हो काफी कुछ है, लेकिन आपका जो सीनियर है वो आपसे ये कहता है कि यहाँ पे मुझे एक रिपोर्ट भेज दो जिसमें मुझे एम्प्लॉय का नाम हो गया, उनकी आईडी हो गई, उनकी सैलरी हो गई, जो जो जरूरी चीज है ये सब कुछ मत भेजो, सिर्फ जरूरी चीजें भेजो। तो आप यहाँ पे यहाँ पे देखो अभी जो फील्ड है वो अलग तरीके से आ रही है, ये जो आपको दिख रहा है ये डेट्स है बेसिकली। तो डेट पाइवट टेबल में कई बार रिकॉग्नाइज नहीं करता, तो ये इस फॉर्मेट में आ रहा है, नंबर फॉर्मेट में आ रहा है, हालांकि ये डेट है। हम ऊपर जाएंगे और मैं यहाँ पे कर देता हूँ sort in data source order. Data source order का मतलब क्या है कि जैसे यहाँ पे पहले आईडी नंबर है, नेम है, डेजिग्नेशन है, इसी फॉर्मेट में यहाँ पे भी आए। तो ये चीज हमने करी। करने के बाद मुझे चाहिए सबसे पहले आईडी नंबर, फिर मुझे चाहिए नाम और मुझे चाहिए डेजिग्नेशन। इसके अलावा मैंने यहाँ पे ले लिया कि इसकी मुझे सैलरी देखनी है और मुझे इसके यहाँ पे देखनी है नेट सैलरी। तो ये टर्म मैंने यहाँ पे डाला है, ठीक है। अब मैं इसको क्या करता हूँ, यहाँ पे एक पॉइंट को समझना, यहाँ पे जो डेजिग्नेशन है इसको मैं फिल्टर वाली कैटेगरी में डाल लेता हूँ ताकि मैं डेजिग्नेशन के बिहाफ पे मैनेज कर सकूँ। और ये जो मेरा डेटा है इसको मैं थोड़ा सा कस्टमाइज कर लेता हूँ। यहाँ पे कस्टमाइज कैसे करूंगा, मैंने इसको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद डिजाइन में जाएंगे और यहाँ पे सब टोटल ऑप्शन है, मैंने कर दिया do not show sub total. और जो रिपोर्ट फॉर्मेट है उसको मैं बोल देता हूँ कि इस रिपोर्ट को शो कर दो आप टेबुलर फॉर्म में एक प्रॉपर तरीके से। तो देखो डेटा भी यहाँ पे ज्यादा अच्छे से आ रहा है। तो बेसिकली क्या हुआ कि यहाँ पे अगर आप देखो तो डेटा है इतना ज्यादा बड़ा, लेकिन अगर मुझे उस डेटा को एक बहुत ही कस्टमाइज, एक बहुत ही अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करना है तो यहाँ पे हम यूज करते हैं पाइवट टेबल का। और एग्जिस्टिंग कनेक्शन की मदद से क्या किया हमने, इस शीट का यानी इस पाइवट टेबल का कनेक्शन बिल्ड कर दिया वहां से। कैसे, देखो जैसे मान लो कि यहाँ पे एक नाम है, यह है महेश, तो मैं इस महेश को चेंज करके लिख देता हूँ अनुराधा। सपोज मैंने ये लिख दिया अनुराधा, ठीक है, और मैंने किया एंटर। तो अब यहाँ पे देखो इन दोनों के बीच में कनेक्शन है, तो होगा क्या कि जब यहाँ पे मैं आता हूँ और मैं जाता हूँ यहाँ पे data tab में और यहाँ पे जाने के बाद मैं कर देता हूँ रिफ्रेश ऑल। तो जैसे मैं रिफ्रेश ऑल करता हूं तो यहाँ पे नाम क्या हो गया, अनुराधा हो गया। तो बेसिकली क्या हो रहा है कि इसका कनेक्शन हमने कर रखा है इसकी ओरिजिनल फाइल से। यही रीजन है कि यहाँ पे हम एग्जिस्टिंग कनेक्शन से अगर उसमें कुछ भी अपडेट होगा, कुछ भी डेटा चेंज होगा तो ऑटोमेटिकली डेटा यहाँ पर भी चेंज हो जाएगा। और यहाँ पे आप पाइवट टेबल का फायदा तो उठा ही सकते हो। मान लो अगर आपका सीनियर कहता है कि मुझे सिर्फ और सिर्फ हेल्पर लोगों का जो डेटा है वो दिखाओ, हेल्पर सेलेक्ट किया, कर दिया ओके, तो इतने हेल्पर्स है, ये इनकी सैलरी है और ये इनका नेट सैलरी है, तो सब कुछ हमारे सामने ऑन स्क्रीन आ जाता है। आई होप कि ये टर्म आप समझ गए होंगे कि एग्जिस्टिंग कनेक्शन का क्या यूज है। क्वेरीज एंड कनेक्शन पे क्लिक करोगे तो ये आपको एक डेटा शो करेगा कि आपने अभी कनेक्शन कहां से बिल्ड किया हुआ है। तो अटेंडेंस शीट डेटा फॉर्मेट से हमने बिल्ड किया हुआ है। प्रॉपर्टीज पे जब आप क्लिक करोगे तो इससे रिलेटेड जो जो प्रॉपर्टीज है कि ये कैसी कनेक्शन नेम क्या है या फिर उससे रिलेटेड जो और भी टर्म्स है वो सब यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। तो ये जस्ट एक तरीके का ओवरव्यू देखने के लिए यूज है। मेन टर्म है ये जो कि है एग्जिस्टिंग कनेक्शन। अब दोस्तों बात करते हैं, इसी में एक और ऑप्शन है जो कि है एडिट लिंक्स। इसमें ज्यादातर लोग कंफ्यूज होते हैं क्योंकि ये डेटा जो है अभी आपको यहाँ पे वैसा लॉक ऑप्शन में नजर आ रहा है, तो ये बेसिकली इनेबल ही नहीं होता है, तो ज्यादातर लोग को समझ में नहीं आता इसका यूज क्या है। देखो अगर मैं बात करूं, जैसे हमारे पास एक ये डेटा है, सपोज ये एक डेटा है और मैं चाह रहा हूं इसका एक और फाइल क्रिएट करना जिसमें मैं इसे और उसे लिंक कर सकूं। जैसे एग्जिस्टिंग कनेक्शन में आपने देखा था, हमने लिंक किया हुआ था दो अलग-अलग फाइल को, बट वो अलग फॉर्मेट में था। इसको हमें सेम फॉर्मेट में रखना है लेकिन उन दोनों को आपस में इंटरलिंक करना है। तो आप इसका सिंपल मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ। ये जो डेटा है इसको हमने सेलेक्ट किया, मैंने इसको किया कॉपी, सिंपल एक नई वर्कबुक ले लेता हूं मैं जहां पे आपको समझाता हूं। यहाँ पे आपको जाना है पेस्ट स्पेशल में। कहाँ जाएंगे हम? पेस्ट स्पेशल में। इसमें जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है पेस्ट लिंक का, इस पे क्लिक करो। अब ये क्या हुआ कि ये फाइल और जो ओरिजिनल फाइल है वो दोनों आपस में इंटरलिंक है। एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पे देखो कि अगर मैं यहाँ पे आपको शो करूँ शुभम है और मैंने इसका नाम रख दिया यहाँ पे अनुज, ये किया, एंटर किया, तो ऑटोमेटिकली इसमें भी डेटा चेंज हो गया है। अगर मैं यहाँ पे मोनू का जो डेटा वो डिलीट कर दूं तो ऑटोमेटिकली इसमें भी डेटा डिलीट हो गया है। तो अभी आपस में क्या है, ये दोनों इंटरलिंक है, मतलब हमारे पास एक बैकअप फाइल हो गई और दोनों के दोनों आपस में इंटरलिंक है। अब अगर इसी लिंक को आपको एडिट करना है तो आप यहाँ एडिट लिंक पे क्लिक कर दो। अब यहाँ पे देखो ये शो कर रहा है कि आपकी जो अपडेटेड वैल्यूज है वो बाय डिफॉल्ट अपडेट हो रही है। इसमें आप सोर्स चेक करना चाहते हो तो ओपन सोर्स क्या ये है ओरिजिनल सोर्स जहां से हमने उसको लिंक किया हुआ है। अगली चीज यहीं पे आप अगर देखते हो तो आपको ऑप्शन मिलता है ब्रेक लिंक का। अगर मैं इसे ब्रेक लिंक कर दूंगा तो उसमें कोई भी चेंज करने पे यहाँ पे अप्लाई नहीं होगा। जैसे मैंने ब्रेक लिंक किया और मैं ब्रेक लिंक पे क्लिक कर देता हूँ। अब ये करने के बाद अगर मैं यहाँ पे कोई भी चेंजेस करूँ, जैसे अनुज है, मैंने इसे कर दिया अभिनव, ठीक है, मैं क्या नाम कर देता हूँ अभिनव, तो क्या इस बार ये अपडेट हो रहा है? नहीं हो रहा है, क्योंकि अभी जो लिंक था दोनों आपस में इंटरलिंक थे वो हमने हटा दिया। और अब देखो जो एडिट लिंक का ऑप्शन है वो भी यहाँ पे क्या हो गया, डिसेबल हो गया। सो आई होप कि पॉइंट समझ गए। इसका कोई बहुत ज्यादा बड़ा यूज नहीं है, बट नॉलेज के लिए आपको इसके बारे में पता होना चाहिए कि अगर आप एक ही फाइल का दूसरे फाइल के साथ लिंक करना चाहते हैं तो उसको कॉपी करो, पेस्ट स्पेशल में जाके उसके कर दो पेस्ट लिंक, जिसके बाद आप क्या करोगे, एडिट लिंक की मदद से उसे ब्रेक लिंक कर सकते हो या फिर उसके सोर्स वगैरह को चेक कर सकते हो। आई होप कि ये टर्म आपको क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे बेसिकली हमने दो चीजें भी कवर कर ली, एक है गेट एंड ट्रांसफॉर्म डेटा और दूसरा है क्वेरीज एंड कनेक्शन। यहाँ तक का पोर्शन हो गया है कवर। अब आते हैं मेन ऑप्शंस की तरफ। अभी तक जितने भी आपने ऑप्शंस देखे वो कोई ज्यादा बिग डील नहीं थे, लेकिन अब जिन टर्म्स को हम पढ़ने वाले हैं वो सब बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि एडवांस फिल्टर क्या होता है, या फिर मैं बात करूं flash fill का कैसे यूज करते हैं, डेटा वैलिडेशन का आप कैसे यूज कर सकते हो, कंसोलिडेट का कैसे यूज करोगे, वो सब चीजें अब हम समझने वाले हैं। तो यहाँ पे आ जाते हैं सबसे पहले ऑप्शन की तरफ जो कि है शॉर्ट एंड फिल्टर। तो सबसे पहले तो पूरे डेटा को हम सेलेक्ट करेंगे। शॉर्टकट आपको पता ही है क्या है, कंट्रोल शिफ्ट को होल्ड करो, डाउन एरो की प्रेस करो, नीचे तक डेटा सेलेक्ट, और राइट एरो की क्या पूरा राइट में जहां तक डेटा फैला है वहां तक सेलेक्ट हो जाएगा। तो हमारा यहाँ पूरा डेटा सेलेक्ट हो चुका है। सेलेक्ट होने के बाद हमें सिंपल फिल्टर पे क्लिक करना है। किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो हम करेंगे इसे शॉर्ट। शॉर्ट मतलब क्या है, आप इसे असेंडिंग टू डिसेंडिंग या डिसेंडिंग टू असेंडिंग में कन्वर्ट कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए मैं शॉर्ट पे क्लिक करता हूँ।
ठीक है। और यहाँ पे मुझसे पूछ रहा है, यहाँ पे चार कॉलम है, एक है सेल्समैन का कॉलम, एक है डिपार्टमेंट का कॉलम, एक है स्टेट का कॉलम और एक है सेल्स का कॉलम। आप किस कॉलम को फिल्टर करना चाहते हो? तो हम जाएंगे शॉर्ट बाय, हमने बोला सेल्स को मुझे फिल्टर करना है, ठीक है। और यहाँ पे मैंने बोला किसके बिहाफ पे करना चाहता हूँ, तो मैंने बोला सेल वैल्यूज के बिहाफ पे, जो इसके अंदर वैल्यू है उसके बिहाफ पे मुझे फिल्टर करना है। तो हम यहाँ पे जाएंगे स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, और इस पे जब क्लिक करोगे तो यहाँ ऑप्शन होगा लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, मतलब लार्जेस्ट मतलब जो ज्यादा सेल है वो ऊपर और उससे कम सेल वो आएगी नीचे। तो हमने क्या यहाँ पे ओके, जैसे मैं ओके करता हूँ जितने भी ज्यादा सेल्स है वो ऊपर आ गई, उसके बाद जो कम सेल वो नीचे, फिर उससे कम नीचे, फिर उससे कम नीचे। तो इस तरीके से आप एक मैनुअल फिल्टरेशन अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद अगर आपको इसे यहाँ पे हटाना है तो हम क्या कर देंगे, इसको हमने सेलेक्ट किया और आप देखो कि अभी फिल्ट्रेशन इस पे अप्लाई है, इस पे सिंबल अलग दिख रहा होगा आपको। आप यहाँ पे कर दो क्लियर, तो इस पे से अब फिल्टर जो है वो हट जाएगा और अब ये जो सब है वो एक फिक्स वैल्यू में कन्वर्ट हो जाएंगे। अब आते हैं दूसरे टर्म पे जो कि है एडवांस फिल्टर। ये क्या होता है, देखो यहाँ पे एक पॉइंट को समझो। अभी क्या है कि हमने डेटा को फिल्टर किया, जैसे मान लो यही डेटा है और इसमें मुझे डेटा चाहिए सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश का। हमारे पास यहाँ पे तीन चार स्टेट है, एक उत्तर प्रदेश, दिल्ली, बिहार, पंजाब, हमारे पास अलग अलग स्टेट है, राइट। अब मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश का डेटा देखना है। आप यहाँ पे जाओगे, जाने के बाद सेलेक्ट ऑल पे क्लिक किया, फिर हमने यहाँ पे उत्तर प्रदेश सेलेक्ट किया और किया ओके, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश का डेटा आ गया। लेकिन अभी ये डेटा ऐसा तो रहेगा नहीं, मुझे इस डेटा को उठा के आगे वाले को भेजना भी है या फिर इसको सेपरेट करना पड़ेगा, तो वो कैसे करेंगे? तो अगर आप एडवांस फिल्टर यूज करते हो तो आपका डेटा फिल्टर भी होगा नंबर वन, और वो बाय डिफॉल्ट अलग होके एक दूसरी जगह पे आ जाएगा या फिर उसके एक अलग कॉपी बन के दूसरी जगह पे आ जाती है। कैसे समझते हैं? सबसे पहले तो हम इसको पहले जैसा करते हैं, यहाँ पे सेलेक्ट ऑल किया, हमने किया ओके, पहले जैसा नॉर्मल कर दिया मैंने। अब यहाँ पे मैं आता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे हमें डेटा निकालना है उत्तर प्रदेश का, हम यहाँ पे आ जाते हैं। आने के बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद सबसे पहला बोला इसने लिस्ट रेंज। लिस्ट रेंज में आपका जो पूरा डेटा है उसको आपको सेलेक्ट करना है। देखो पूरा डेटा सेलेक्ट हो चुका है यहाँ पे। क्राइटेरिया रेंज, क्राइटेरिया रेंज मतलब इसमें आपका क्या क्राइटेरिया है, तो हमने बोला स्टेट हमारा क्राइटेरिया है, क्योंकि डिपार्टमेंट भी क्राइटेरिया हो सकता है, सेल्स भी क्राइटेरिया हो सकता है, स्टेट भी हो सकता है। तो हमारा क्राइटेरिया है स्टेट, और स्टेट में मुझे जिसका डेटा चाहिए वो है उत्तर प्रदेश। तो इन दोनों को अलग से लिखा मैंने और इन दोनों को सेलेक्ट किया, ये आ गया क्राइटेरिया रेंज में। इसके बाद आपको यहाँ पे है कॉपी टू अनदर लोकेशन, इस पे क्लिक करना है और कॉपी टू पे क्लिक करके जो भी दूसरी लोकेशन है उसको आप सेलेक्ट करो और कर दो ओके। जैसे आप ओके करोगे आप देखोगे कि यहाँ पे उत्तर प्रदेश का डेटा फिल्टर भी हो गया है और अलग से निकल के एक दूसरी लोकेशन पर हमारे सामने आ गया है। तो बेसिकली ये होता है एडवांस फिल्टर, जिसमें आपको ये नहीं है कि पहले फिल्टर करो फिर डेटा कॉपी करो फिर पेस्ट करो, ये सब जो तामझाम है वो हट जाता है और एडवांस फिल्टर की मदद से सीधा सीधा डेटा फिल्टर भी हो जाता है और दूसरी जगह पे कॉपी होके आ जाता है। सो आई होप कि इतना टर्म आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की, जो कि है टेक्स्ट टू कॉलम्स। देखो कई बार क्या होता है कि जब आप ऑनलाइन सोर्सेस से डेटा कॉपी करते हो तो डेटा हो सकता है आपको इस टर्म में मिल जाए। जैसे आप देख रहे हो employee name comma designation comma salary.
या फिर हो सकता है बीच में स्पेस हो हो सकता है टैब हो तो अलग अलग फॉर्मेट में डेटा जो है वो आ जाता है इस तरीके से। अब मुझे डेटा चाहिए प्रॉपर तरीके से, मैं एक काम करता हूँ, इसे स्टार्टिंग से समझाता हूँ, हो सकता है आप कंफ्यूज हो जाओ। जैसे इसको हटा दिया हमने, मान लो ये हमारा सोर्स है, यहाँ से मैंने डेटा को ऐसे सेलेक्ट किया और किया कॉपी, ठीक है, और कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट। तो ये डेटा आ रहा है कुछ इस तरीके से, मुझे चाहिए डेटा प्रॉपर तरीके से, तो मैंने इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद आप जाओगे टेक्स्ट टू कॉलम पे और यहाँ पे आप क्या करोगे, नेक्स्ट पे क्लिक कर दोगे। क्लिक करने के बाद ये आपसे पूछेगा कि आपका जो डेटा है ये किस तरीके से सेपरेट है, क्या ये टैब की मदद से सेपरेट हुआ है या फिर कोमा की मदद से। हमने बोला कोमा की मदद से, देखो कोमा की मदद से सेपरेट किया हमने इसे, कोमा सेलेक्ट किया और करेंगे हम नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद आपको बस फिनिश पे क्लिक करना है। आप देखोगे कि आपका जो डेटा है वो अलग-अलग कॉलम में प्रॉपर तरीके से यहाँ पे एडजस्ट होके आपके सामने आ जाता है। सो आई होप कि टेक्स्ट टू कॉलम आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, जो कि है flash fill. देखो एक तो हो गया नॉर्मल फिल। नॉर्मल फिल में आपने एक डेटा लिखा, दूसरा लिखा, वो आ गया। कहने का मतलब जैसे ये जो है वो वन है, ठीक है, और वन का स्क्वायर क्या होता है, वन ही होता है, टू का स्क्वायर फोर, जैसे कहने का मतलब जैसे इक्वल क्या वन इंटू वन, ये क्या हुआ स्क्वायर का फॉर्मेट हुआ कि एक को एक से मल्टीप्लाई किया, दो को दो से, तीन को तीन से। तो यहाँ पे मैंने क्या किया कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि ये जो नंबर है ये खुद से मल्टीप्लाई हुआ और यहाँ पे आ गया, और इसके बाद मैंने ड्रैग कर दिया, ये आ गया इस तरीके से। तो ये हो गया एक तरीके का फिल जो कि हमने फॉर्मूला की मदद से किया। लेकिन मैं चाह रहा हूँ इसका जो फॉर्मेट है कि ये जो भाई वन है, फोर है, नाइन है, वो आया कैसे। तो मैंने यहाँ पे बोला वन रेशियो वन, ये है इसका फॉर्मेट, ठीक है, कि वन मल्टीप्लाई वन हुआ वन, टू मल्टीप्लाई टू हुआ फोर, थ्री मल्टीप्लाई थ्री नाइन। अब एक एक करके करूंगा मैं तो काफी टाइम लग जाएगा। आप करो इस पूरी रेंज को सेलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद सिंपल आपको flash fill पे क्लिक करना है, सब कुछ अपने आप ही हो जाएगा। सेम यही चीज कर देते हैं हम यहाँ पे। यहाँ पे मैंने बोला one multiply one multiply one, ये हुआ क्यूब का फॉर्मेट। हमने किया पूरी रेंज को सेलेक्ट और हमने किया flash fill. तो बेसिकली flash fill क्या करता है, अगर आपका कोई अलग तरीके का फॉर्मेट है जिसके बिहाफ पे आपका डेटा एग्जीक्यूट हुआ है, तो वो चीज भी आप अप्लाई कर सकते हो कुछ इस तरीके से flash fill की मदद से। सो आई होप कि दोस्तों ये वाला टर्म भी क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे जो कि है रिमूव डुप्लीकेट्स। अब डुप्लीकेट का मतलब आपको अच्छे से पता होगा, फिलहाल मैं इस डेटा में थोड़ा सा ढूंढ के बता देता हूं आपको। जैसे मैंने किया इस पूरी रेंज को सेलेक्ट, ठीक है, और सेलेक्ट करने के बाद मेरे को ये देखना है कि इसमें डुप्लीकेट डेटा कौन सा है। मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ इस रेंज को, और सेलेक्ट करने के बाद मैं जाता हूँ यहाँ होम में, और यहाँ कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाके मैं यहाँ पे शो करता हूँ डुप्लीकेट वैल्यूज। तो ये देखो नरेश जो है वो दो दो बार आ रखा है, पुनीत भी दो बार आ रखा है और भोलू भी यहाँ पे दो बार आ रखा है। तो ये हो गई क्या, ये है डुप्लीकेट वैल्यू। पॉइंट समझ में आया? तो मैंने क्या किया, इसी डेटा को दोबारा से कॉपी कर दिया ताकि यहाँ पे हम प्रैक्टिकल को कर सके।
होता क्या है, कई बार आप ऑनलाइन डेटा को कॉपी करते हो तो एक ही डेटा दो दो बार आ जाता है, तो उस केस में हमें जरूरत पड़ती है रिमूव डुप्लीकेट्स की। तो जैसे मैं इस डेटा को सेलेक्ट करूंगा, पूरे को मैंने सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद मैं रिमूव डुप्लीकेट पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद ये पूछता है कि आपको डुप्लीकेट वैल्यू किस बिहाफ पे चेक करना है, तो मैंने बोला चारों कॉलम के बिहाफ पे चेक करो। एक है employee name, department, state, sales, मतलब इन सब का डेटा होना चाहिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ नाम के बिहाफ पे कर लिया, पूरे डेटा को चेक करो। तो हमने चारों कॉलम को सेलेक्ट किया और मैं करूंगा यहाँ पे सिंपल ओके। जैसे मैं ओके करूंगा यहाँ पे देखोगे आप कि चार लोग का डेटा यहाँ पे डुप्लीकेट था जो कि अब हट गया है और कोई भी नाम अब यहाँ पे रिपीट नहीं हुआ है। और यहाँ पे जो बीच में नाम आ रहा था उसको भी इसने रिमूव किया और ऑटोमेटिकली डेटा को ऊपर एडजस्ट कर दिया। सो आई होप कि ये पॉइंट क्लियर। रिमूव डुप्लीकेट का मतलब क्या है, अगर कोई डेटा दोबारा से आ गया है उसको हटाना है तो वहां पे हम रिमूव डुप्लीकेट का यूज करते हैं। अब मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, जो कि है डेटा वैलिडेशन। अब डेटा वैलिडेशन का मतलब समझो, डेटा वैलिडेशन मतलब किसी भी डेटा के ऊपर कोई भी कंडीशन अप्लाई करना या फिर एक वैलिडेशन अप्लाई करना ही काम होता है डेटा वैलिडेशन का। एग्जाम्पल मैं अभी आपको शो करता हूं। सबसे पहले जैसे कि ये मोबाइल नंबर है, अभी मोबाइल नंबर 10 डिजिट का होता है, आपको भी पता है, मुझे भी पता है। तो हमने क्या किया यहाँ पे, हमने यहाँ पे अगर कोई भी नंबर डाला, जैसे ये मैं डालता हूँ और ये मैंने डाल दिया 9 डिजिट का और मैं एंटर करता हूँ तो ये मुझसे बोल रहा है invalid number, number should be 10 digits. या फिर मैं यहाँ पे आता हूँ और मैं एज जो है, एज हमने डाला मैक्सिमम 56 है और मिनिमम जो एज है वो है 18, ठीक है, यही एक जॉब क्राइटेरिया एज होता है। तो हमने डाला कि अगर कोई भी 17 साल का बंदा है तो वो एक्सेप्ट नहीं होना चाहिए। Age error, age should be between 18 to 56। दूसरा यहाँ पे आप देखो कि मैंने यहाँ पे जब मैं क्लिक करता हूँ तो मिस्टर, मिसेज, मिस इनका ऑप्शन आता है। तो ये जितना भी काम हो रहा है ये सब होता है डेटा वैलिडेशन की मदद से। अब सबसे पहले मैं इसमें से डेटा वैलिडेशन हटा देता हूँ। तो मैं इन सब डेटा को सेलेक्ट करता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद हम जाएंगे डेटा वैलिडेशन पे। हमने किया ओके और मैं करता हूँ क्लियर ऑल, सब पे से जो वैलिडेशन है वो हटा दो और ओके कर दो। अब यहाँ पे किसी पे कोई भी वैलिडेशन नहीं आ रहा है तो मैं इसको तो पहले डिलीट ही कर देता हूँ। और अब यहाँ पे सबसे पहले शुरुआत करते हैं मोबाइल नंबर से, ठीक है। अभी यहाँ पे मैं कोई भी मोबाइल नंबर डालूं एक्सेप्ट कर लेगा क्योंकि अभी इस पे वैलिडेशन नहीं लगी हुई। अब क्या करेंगे, हम इस रेंज को सेलेक्ट करते हैं सबसे पहले और यहाँ जाएंगे डेटा वैलिडेशन पे। यहाँ जाने के बाद ये आपको एक ऑप्शन देता है अलाउ का, इसमें जाना है। इसमें आप अलग-अलग कंडीशन के बिहाफ पे वैलिडेशन लगा सकते हो, जैसे होल नंबर के बिहाफ पे या फिर डेट के बिहाफ पे, टाइम के बिहाफ पे। फिलहाल मैं जो लगा रहा हूँ वो किसके बिहाफ पे, टेक्स्ट लेंथ, मतलब कि ये जो लेंथ है इसकी वो मिनिमम भी 10 होनी चाहिए और मैक्सिमम भी 10 होना चाहिए, मतलब जो नंबर है वो सिर्फ 10 डिजिट का ही होना चाहिए। मैंने किया ओके, ठीक है, और मैं ओके करता हूं तो अब यहाँ पे देखो अगर मैं कोई भी नंबर डालूंगा कम डिजिट का तो यहाँ पे एरर दे देगा, बट मैसेज यहाँ पे सही से शो नहीं कर रहा। तो ये क्या करेंगे, हम इसको सेलेक्ट करते हैं, डेटा वैलिडेशन पे जाते हैं, हमने यहाँ पे कंडीशन तो लगाई थी और हम यहाँ पे एक मैसेज भी दे देते हैं। तो हम जाते हैं एरर अलर्ट में।
यहाँ जाने के बाद मैं टाइटल डालता हूँ इनवैलिड नंबर और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ number should be of ten digits हमने लिखा और हम करेंगे ओके। तो अब अगर मैं यहाँ पे गलत नंबर डालूँगा तो यहाँ पे मुझे एक मैसेज शो करेगा invalid number, number should be of ten digits. I hope कि ये पहला पोर्शन आपको क्लियर हुआ होगा। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शन के। जैसे यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे मैं ये चाहता हूँ जब भी हम नाम टाइप कर रहे हैं तो यहाँ पे पहले मुझे टाइटल का ऑप्शन आ जाए और यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन हो जिसमें मैं मिस्टर, मिसेज या मिस सेलेक्ट कर सकूँ। तो इसके लिए क्या किया है मैंने साइड में मिस्टर, मिसेज और मिस लिख के रखा हुआ है। हम यहाँ पे आते हैं, इस रेंज को सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है डेटा वैलिडेशन में। यहाँ जाने के बाद हम जाएँगे सेटिंग में और यहाँ पे एनी वैल्यू पे क्लिक करके हमें सेलेक्ट करना है लिस्ट, क्योंकि एक तरीके की ये लिस्ट है। इसके बाद सोर्स पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद उस सोर्स को आपको सेलेक्ट कर लेना है जो आप ड्रॉप डाउन मेन्यू में डालना चाहते हो, और हमने किया ओके। अब यहाँ ओके करने के बाद आप देखो कि मैं यहाँ पे जाता हूँ और मैं इसके लिए मिस्टर चूज कर सकता हूँ, इसके लिए यहाँ पे मैं चूज कर सकता हूँ मिसेस, और इसके लिए मैंने चूज कर लिया मिस। सो आई होप कि ये टर्म भी आपको क्लियर हो गया होगा। दूसरा, अगर आप किसी नंबर के बिहाफ पे कंडीशन या फिर वैलिडेशन लगाना चाहते हैं तो वो आप कैसे करोगे। आपने इस रेंज को सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है डेटा वैलिडेशन में और इस बार हम कंडीशन लगाएँगे किस पे, डेसिमल वैल्यूज पे, यानी कि इस नंबर पे। तो हमने बोला कि जो मिनिमम नंबर है वो होना चाहिए 18, मतलब किसी की भी जो एज है वो मिनिमम 18 होनी चाहिए, और मैक्सिमम जो एज है वो होनी चाहिए 56। इससे ऊपर का कोई भी पर्सन है तो उसको हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो हमने किया ओके। अब ओके करने के बाद यहाँ पे देखो अगर मैं लिखता हूँ 57 तो भी एक्सेप्ट नहीं करेगा, और यहाँ पे अगर मैं लिख दूं 17 तो भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। और मैसेज प्रिंट कराने के लिए क्या करेंगे हम, हमने सेलेक्ट किया, डेटा वैलिडेशन में गए और एरर अलर्ट में जाके आपको जो टाइटल डालना है, एज एरर, इनवैलिड एज या फिर उससे रिलेटेड जो भी मैसेज, जैसा हमने मोबाइल नंबर भी किया था वैसे आप यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं। अब यही चीज अगर डीओबी में करनी है तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहली चीज देखो डीओबी का जो फॉर्मेट है वो है डेट का। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कैलकुलेटर खोल लेते हैं साइड में, मैंने यहाँ पे लिखा कैल्क और मैंने किया ओपन। तो यहाँ पे सबसे पहले डेट क्या होनी चाहिए, जैसे मैं यहाँ पे बात करूँ 90, अभी जो टाइम चल रहा है वो है 2023, राइट। तो मैंने ये बोला कि मिनिमम जो एज है वो होनी चाहिए मिनिमम 18, तो मैं करता हूँ माइनस अठारह, तो मैंने यहाँ पे किया 2005, तो मिनिमम एज क्या होनी चाहिए एक एक दो हज़ार पाँच हमने डाल दिया। और मैक्सिमम देखना है तो मैक्सिमम के लिए मैं डाल देता हूँ यहाँ पे 2023 माइनस फिफ्टी सिक्स, तो ये आ जाएगा 1967। तो यहाँ पे हमारे पास दो टर्म है, हमने इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ जाओ डेटा वैलिडेशन में और सेटिंग में यहाँ पे जाके एन वैल्यू पे क्लिक करके डेट को सेलेक्ट करो। तो यहाँ पे मैक्सिमम जो एज है स्टार्ट डेट, मतलब अगर हम बात करें सबसे ज्यादा जो बड़ी डेट है वो हम डाल देते हैं, तो जीरो एक जीरो एक उन्नीस सौ सड़सठ हमने डाल दिया 1967। और हमने बोला कि अगर कम से कम एज है बंदे की तो वो कितनी होगी 2005 तक, तो हमने डाल जीरो एक जीरो एक दो हजार पाँच, हमने किया ओके। ओके करने के बाद आप यहाँ देखो कि अगर मैं कोई भी डेट डालता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे डाला जीरो पाँच जीरो दो और मैं यहाँ पे डालता हूँ दो हज़ार छह, हमारा मैक्सिमम क्या था 2005 तक रहना चाहिए, तो मैंने कर दिया यहाँ पे 2006 अब मैं करता हूँ एंटर, तो ये यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो डेटा वैलिडेशन की मदद से एक तो आप ड्रॉप डाउन मेन्यू क्रिएट कर सकते हो कुछ इस तरीके से, और दूसरा आप अलग-अलग तौर पे वैलिडेशन या फिर कंडीशन लगा सकते हो अपने सेल वैल्यूज के लिए। आई होप कि ये टर्म अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की, जो कि है कंसोलिडेट। अब ये कंसोलिडेट ऑप्शन का क्या फायदा है ये समझते हैं। मान लो आपके पास डेटा है अलग-अलग महीने का, जैसे मान लो एग्जाम्पल के लिए ये हमारे पास कुछ सेल्समैन है जिनकी अलग-अलग सेल्स है, और ये जो सेल्स है वो है अक्टूबर की, और उन्होंने सेल करी है नवंबर की, और फिर उन्होंने सेल करी है दिसंबर की, राइट। अब हमें करना क्या है कि हम ये चाह रहे हैं कि एक सेक्शन बनाते हैं जिसमें इनका नाम आ जाए और ऑटोमेटिकली जो तीनों महीने की सेल्स है वो तीनों के तीनों एक जगह पे एड ऑन होके आ जाए। ये काम आप कर सकते हो कंसोलिडेट ऑप्शन की मदद से। थोड़ा प्रैक्टिकल तौर पे समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आते हैं, हमने क्लिक किया कंसोलिडेट ऑप्शन पे, ठीक है। कंसोलिडेट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमसे पूछ रहा है रेफरेंस, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे आते हैं दूसरे वाले शीट में, जैसे कि ये वाली शीट है। यहाँ पे आने के बाद अक्टूबर सेल का जो डेटा है इसको हम ऐसे सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद इसको हम करते हैं ऐड, ठीक है। उसके बाद नवंबर का जो डेटा है उसको हमने सेलेक्ट किया और हमने किया यहाँ पे ऐड। फिर हमने दिसंबर वाले डेटा को सेलेक्ट किया और उसको हमने किया यहाँ पे ऐड, ठीक है। इन तीनों डेटा को हमने सेलेक्ट किया। इसके बाद देखो जो इसका टॉप रो है और जो इसका ये लेफ्ट रो है वो हमें एज अ लेबल रखना है, मतलब जैसा है वैसा का वैसा ही रखना है। तो हमने किया टॉप रो और लेफ्ट रो, और फिर यहाँ पे सेलेक्ट करके हम इसे कर देंगे ओके। जैसे मैं यहाँ पे ओके करूंगा, आप यहाँ पे देखोगे जो डेटा है यहाँ पे हमारे पास नाम नहीं आ रहा, सेल्समैन लिखा हुआ लिख देते हैं हम सेल्समैन। और यहाँ पे आप देखोगे कि तीनों सेल का जो डेटा है वो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से कैलकुलेट हो गया आ गया है। अब यहाँ राजेश का डेटा हम देखें तो एक लाख सत्तर हजार है। एक बार चेक कर लेते हैं हम कि कंसोलिडेट सही से हुआ या नहीं। तो अक्टूबर में सेल हुई है पचास हजार और नवंबर में सेल हुई है पैंसठ हजार और दिसंबर में हुई है पचपन हजार। तो इक्वल किया पचास हजार प्लस पैंसठ हजार और प्लस पचपन हजार, ठीक है, एंटर करते हैं तो एक लाख सत्तर हजार जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। तो बेसिकली क्या है कि अगर आपके पास मान लो इस तरीके का डेटा है जो कि तीन अलग-अलग, तीन चार पांच जितने भी हैं वहां पे अलग-अलग आपका डेटा है, कभी अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी इस तरीके से है, और आपको रिपोर्ट भेजनी है सर को और आप चाहते हो एक ही बार में मैं ट्रिक यूज करूं जिससे तीनों का जो सेल्स रिकॉर्ड है वो मैं एक ही जगह पे कैलकुलेट करके ले आऊं, तो उस केस में आप यूज कर सकते हो कंसोलिडेट ऑप्शन का। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की जो कि है रिलेशनशिप, और इस ऑप्शन को समझने के लिए अच्छे से ध्यान देना, नहीं तो थोड़ा बहुत कंफ्यूज हो सकते हो। देखो कई बार क्या होता है कि आपके पास जैसे डेटा है, अलग-अलग डेटा है, जैसे मान लो कि ये हमारे पास एम्प्लॉयज का डेटा है और यहाँ पे हमने लिखी है इनकी अटेंडेंस और दूसरी शीट में हमने यहाँ पे लिखी है सैलरी, इस तरीके से है। और हो सकता है आपका सैलरी शीट का डेटा अलग हो या फिर अटेंडेंस शीट का डेटा अलग हो, इस तरीके से आपको ऑफिस में देखने को मिल सकता है। अब मान लो कि आपको एक पाइवट टेबल रिपोर्ट तैयार करनी है, क्या करना है, पाइवट टेबल रिपोर्ट तैयार करनी है और आप दोनों का डेटा जो है वो वहां पे मर्ज करना चाहते हो, तो उस केस में यूज होता है रिलेशनशिप ऑप्शन का।
समझते हैं कैसे। सबसे पहले यहाँ पे कुछ चीजों का ध्यान देना आप। सबसे पहले जो आपका डेटा है वो टेबल में कन्वर्ट होना चाहिए, तो हम इस डेटा को सेलेक्ट करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे और टेबल पे क्लिक करके यहाँ पे ध्यान रहे माई टेबल हैज हेडर्स, ये चेक होना चाहिए और हम कर देंगे ओके। ये हो गया टेबल में कन्वर्ट। सेम यही चीज आपको करनी है यहाँ पे भी। इस डेटा को हमने सेलेक्ट किया और यहाँ पे हम आते हैं इंसर्ट में, टेबल पे क्लिक करके my table has headers check होना चाहिए और हमने किया ओके। आप चाहो तो अपने टेबल से कुछ भी नाम दे सकते हो, जैसे टेबल वन है तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ डेटा वन, हमने एंटर किया और इसको सेलेक्ट किया, यहाँ पे मैं दे देता हूँ डेटा टू इस तरीके से, ठीक है। अब ये करने के बाद मैं यहाँ पे आता हूँ पहले वाले टेबल पे और मुझे क्या करना है, इसका एक पाइवट रिपोर्ट तैयार करनी है। तो मैंने इसको सेलेक्ट किया, इंसर्ट में गए और पाइवट टेबल पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन होता है choose whether you want to analyse multiple tables. क्या कह रहा है, मल्टीपल टेबल्स। जैसे कि मैंने बताया एक टेबल ये है, एक टेबल दूसरी शीट पे है, तो इसलिए हमें क्या करना है, add this data to data model. तो डेटा मॉडल में ये कन्वर्ट हो ताकि हम वहां पे मल्टीपल टेबल्स का यूज कर सकें। हमने सेलेक्ट किया और कर देंगे ओके। ओके करने के बाद ये लोड लेगा और आपका यहाँ पे पाइवट टेबल फील्ड क्रिएट कर देगा। यहाँ पे देख पा रहे हो आप क्या आ रहा है, डेटा वन, और ऑल में जाओगे तो यहाँ पे डेटा टू। अब एक्टिव में हमें सिर्फ डेटा वन दिख रहा है, हमें डेटा टू भी चाहिए, तो हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करोगे आप इस पे तो यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा शो इन एक्टिव टैब। आपने इसे क्लिक किया और यहाँ पे आप देखोगे कि डेटा टू भी यहाँ नीचे आ गया। अब यहाँ पे ध्यान देना, रिलेशनशिप का यूज अब समझ में आएगा। सबसे पहले जब आप दो टेबल्स को एक साथ पाइवट टेबल में लेते हो तो उनके बीच में रिलेशनशिप होना जरूरी है, नहीं तो डेटा आपका वहां पे गलत शो करेगा। जैसे सबसे पहले मैं यहाँ सेलेक्ट करता हूँ आईडी नंबर को, फिर यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे इसकी अटेंडेंस, और मैं यहाँ पे दूसरे डेटा में से सेलेक्ट कर लेता हूँ सैलरी को। तो ये आ गया कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे देखो ये जो डेटा है आपका, ये जो आईडी नंबर है इसको हम ले लेते हैं रोज में, तो ये आ जाएगा प्रॉपर तरीके से, मतलब रो वाइज डेटा जो है आ जाएगा। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। अब यहाँ पे आपको कुछ गलती नजर आ रही है इसमें, ध्यान देना, कुछ गलत इसमें नजर आ रहा है। इसमें जो गलत है वो है इसका सैलरी। देखो सबकी सैलरी क्या शो कर रहा है यहाँ पे, तीन लाख दो हजार, सबका वही शो कर रहा है। जबकि अगर हम चेक करें तो जो सैलरी है वो सबकी अलग अलग है, ये रही सैलरी। तो ये क्यों हो रहा है, क्योंकि इन दोनों के बीच में रिलेशन नहीं है। और यहाँ पे देखो ये क्या शो कर रहा है, रिलेशनशिप बिटवीन टेबल में बी नीडेड, यहाँ पे शो कर रहा है। तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, रिलेशनशिप क्रिएट करना है। तो आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे ऑटो डिटेक्ट पे क्लिक करोगे तो ये बाय डिफॉल्ट हो जाएगा अपने आप, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा। या फिर आप क्या करोगे, data tab में जाओ और यहाँ पे रिलेशनशिप पे क्लिक करो। हम सिंपली आए, हमने किया न्यू पे क्लिक। क्लिक करने के बाद जो टेबल है, सबसे पहले जो हमारा दूसरा टेबल हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया कि इन दोनों में सेम चीज क्या है, तो मैंने सेलेक्ट किया आईडी नंबर। और जो टेबल वन है जो कि ये वाला है, इसको हमने सेलेक्ट किया। बाय डिफॉल्ट इसमें भी आईडी नंबर यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। देखो यहाँ पे लिखा है प्राइमरी, प्राइमरी क्या है, ये वाला डेटा हमारा प्राइमरी है और ये जो है वो हमारा सेकेंडरी है। तो इसलिए हमने जो डेटा टू है यानी टेबल डेटा टू जो है, जो दूसरा टेबल है उसको पहले सेलेक्ट किया है और जो मेन टेबल है उसको बाद में सेलेक्ट किया है। सेलेक्ट करने के बाद आप इसे ओके करो।
जैसे आप ओके करोगे, आप देखोगे कि यहाँ पे जो भी डेटा है वो आपका प्रॉपर तरीके से यहाँ पे आ जाता है। पचास हजार, पैंतालीस हजार, बत्तीस हजार, जैसा कि हमारा मेन डेटा में उस तरीके से आ गया है। तो रिलेशनशिप का जो मेन यूज होता है वो यही होता है कि अगर मान लो आप दो टेबल्स को एक साथ ले रहे हो पाइवट टेबल में एक ही बार यूज करने के लिए, और आप चाहते हो कि डेटा मिसमैच ना हो, तो वहां पे आपको रिलेशनशिप क्रिएट करना होता है दोनों टेबल्स के बीच में। आई होप कि ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। अगर हम बात करें मैनेज डेटा मॉडल्स की, तो ये बेसिकली आपको ये जो डेटा मॉडल आपने क्रिएट किया है, ये क्या है, एक तरीके का डेटा मॉडल ही है। तो उस डेटा मॉडल ये कैसे काम कर रहा है वो आप चेक कर सकते हो। जैसे यहाँ पे गए हम डायग्राम व्यू में, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये डायग्राम व्यू शो कर रहा है कि ये जो डेटा वन है वो इंटरलिंक हुआ है किससे, डेटा टू से, जो कि ऑन स्क्रीन आपके सामने है। तो बेसिकली डेटा मॉडल का कोई प्रॉपर या कुछ खास यूज नहीं है, मेन टर्म यही है जो कि आप इस चीज से एनालाइज कर सकते हो। सो आई होप कि दोस्तों डेटा टूल से रिलेटेड जितने भी ऑप्शन है, चाहे मैं बात करूं text to column, flash fill, consolidate, relationship और डेटा वैलिडेशन, ये सब कुछ आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब हमारे पास यहाँ पे बचे हैं सिर्फ दो ऑप्शन, एक है फोरकास्ट और एक है आउटलाइन। सबसे पहले यहाँ शुरुआत करते हैं फोरकास्ट से, जिसमें पहला ऑप्शन आता है व्हाट इफ एनालिसिस का। अब जब आप व्हाट इफ एनालिसिस पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन मिलता है scenario manager, और ये एक इंपॉर्टेंट टर्म है। देखो इसका क्या यूज होता है इसको समझते हैं। बेसिकली मान लो आप कहीं पे जॉब करते हो और आपका सीनियर ये बोल रहा है कि हम जो है नए ऑफिस का एक सेटअप बिठा रहे हैं जिसमें आपको चार चीजों के रेट पता करने हैं मार्केट से। एक है टेबल, एक है चेयर, एक है साइड डेस्क और एक है क्लाइंट चेयर। और इसके लिए जो हम बजट लेके चल रहे हैं, मतलब कंपनी ने जो बोला है हमें मैक्सिमम खर्चा टेबल के ऊपर हम बीस हजार का टेबल ले सकते हैं, चेयर जो है वो मैक्सिमम हम दस हजार का ले सकते हैं, साइड डेस्क जो है वो हम आठ हजार का ले सकते हैं, और क्लाइंट का जो चेयर है वो हम दस हजार का मैक्सिमम ले सकते हैं। मतलब मैक्सिमम बजट जो है हमारा वो है अड़तालीस हजार का। तो अब उन्होंने मैक्सिमम बजट आपको बता दिया। अब आप क्या है मार्केट जाते हो, मार्केट जाने के बाद आप वहां पे देखते हो कि अलग-अलग रेट मिल रहा है। एक हमें मिल गया, एक मीडियम रेंज हो गया, एक लो रेंज हो गया और एक हाई रेंज हो गया। तो आपने क्या करा, उन तीनों रेंज को कैलकुलेट किया और अपने सीनियर के आगे एक प्रॉपर scenario manager आपने शो किया कि इस तरीके से हमें प्रोडक्ट मिल रहा है और ये हमें कॉस्ट इसकी पड़ेगी, तो आप इसमें देख लो कौन सा अच्छा है। तो ऑफिशियल बेस पे जो हमें इस प्रेजेंटेशन को शो करना है वो काम हम करेंगे scenario manager से। देखो समझते हैं इसको बड़ी आसानी से। सबसे पहले यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम आते हैं यहाँ पे व्हाट इफ एनालिसिस में और scenario manager पे क्लिक करते हैं। अभी scenario manager बिल्कुल खाली है, हम यहाँ पे ऐड पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद बोल रहा है सिनेरियो नेम, तो आप मार्केट गए, आपने देखा सबसे पहले कि लो रेंज में मुझे कितने तक का पड़ रहा है, तो आपने यहाँ पे लिखा लो रेंज, ठीक है, हमने लिखा लो रेंज। और यहाँ पे जो चेंजिंग सेल है इसमें हम क्या करेंगे, इस पूरी रेंज को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। हमने सेलेक्ट किया और कमेंट में आपको कुछ लिखना है तो आप लिख सकते हो, नहीं तो इसे रहने दो। अब जैसे आप ओके करोगे तो ओके करने के बाद यही जो वैल्यूज है वो यहाँ पे आ जाती है।
तो हमने बोला कि भाई जो सिनेरियो रेंज में हम वैल्यू दिखाना चाह रहे हैं कि ये तो हमें एक बजट शो किया है, लेकिन इस बजट के हिसाब से जो लो रेंज मैंने पता किया है मार्केट में तो मुझे कितने कितने का पड़ा? तो टेबल मेरे को पड़ गया जो लो रेंज में, वो बता रहा है दस हज़ार का टेबल मिल जाएगा आपको। या फिर मैं बात करूँ चेयर की तो चेयर हमें लो रेंज में बताया है कि आपको पचपन सौ का मिल जाएगा। साइड डेस्क की बात करें तो चार हज़ार का पता चला है मुझे मार्केट में कि लो रेंज में हमें जो साइड डेस्क है वो चार हज़ार का मिल जाएगा। और क्लाइंट चेयर की बात करें तो वो पड़ेगा हमें छह हज़ार का। ये हमने किया और हमने इसको किया ओके। ओके करने के बाद हमारा जो लो रेंज है वो यहाँ पे क्रिएट हो गया। अब हमें एक मिड रेंज भी पता चली है, हमें ऐड में गए, हमने इसका नाम रख दिया यहाँ पे मिड रेंज, ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो सेल्स हैं, जो वैल्यूज है, वो यहाँ पे सेलेक्ट हो रखी है। हम करते हैं ओके। मीडियम रेंज डाल देता हूँ मैं कि मीडियम रेंज में जो टेबल है वो बताया पंद्रह हज़ार का, और जो चेयर है वो हमें बताया गया है छह हज़ार का, और जो हमारा साइड डेस्क है वो हमें बताया है अंठावन सौ रुपए का, और जो क्लाइंट चेयर है वो हमें पड़ रहा है आठ हज़ार रुपए का, ठीक है, ये हमें पड़ रहा है, हमने किया ओके। और एक हाई रेंज भी बना लेते हैं, हमने किया ऐड, दोबारा से हमने क्या डाला यहाँ पे हाई रेंज कि मैक्सिमम जो मुझे रेट पता चला है मार्केट से इन वैल्यूज के लिए वो क्या है, तो वो मैं डाल देता हूँ यहाँ पे कि अठारह हज़ार में बोला है कि भाई अच्छा सा टेबल मिल जाएगा। और जो चेयर है, चेयर उन्होंने बताया कि नौ हज़ार का आपको बढ़िया सा मिल जाएगा, साइड डेस्क आपको आठ हज़ार में मिल जाएगी, और जो क्लाइंट चेयर है वो नौ हज़ार पाँच सौ में मिल जाएगा। हमने किया ओके। और यहाँ पे अब हमारे पास जो तीनों रेंज है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब मुझे इसकी समरी बना के भेजनी है अपने सीनियर को, ऐसे तो शो नहीं करेंगे मुँह से बोल के, हमें उनको एक प्रॉपर सिनेरियो शो करना है। तो हम यहाँ पे समरी पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ये पूछ रहा है रिजल्ट सेल कौन सा आपका, हमने बोला ये वाला रिजल्ट सेल है, बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट कर लेगा ये। मैंने यहाँ पे इन सबका टोटल किया हुआ है सम के फॉर्मूले की मदद से, और मैं कर दूंगा ओके। जैसे मैं ओके करूंगा, आप यहाँ पे देखो मुझे क्या शो कर रहा है कि लो रेंज में आपका जो वैल्यूज है वो इतनी आएंगी और आपका जो बजट है वो पच्चीस हजार पांच सौ का पड़ेगा। मिड रेंज की बात करें तो मिड रेंज में जो हमारी कॉस्ट है वो आ जाएगी चौंतीस हजार आठ सौ की, ये कॉस्ट पड़ेगी। और हाई रेंज में आपको ये कॉस्ट कुछ इस तरीके से पड़ेगी चौवालीस हजार पांच सौ। मतलब जितना आपको बजट दिया गया उसके हिसाब से आपने तीनों जो पैरामीटर्स है, लो रेंज में, मिड रेंज में, हाई रेंज में, कि हमें टेबल कितने की पड़ेगी, चेयर कितने की पड़ेगी, साइड डेस्क कितने का पड़ेगा, वो सब आपने यहाँ पे डाल दिया। लेकिन यहाँ पे भी एक कमी लग रही है। कमी क्या लग रही है कि ये जो सेल है वो ऐसा नाम नाम लिख के आ रहा है, आ रहा है ना यहाँ पे, और आप चाह रहे हो इसके अंदर का भी डेटा चेंज करना। तो हमने यहाँ पे क्या किया, हम इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे। कैसे? तो हम यहाँ पे आते हैं नॉर्मली सिनेरियो वाले टैब में, और यहाँ आने के बाद मैं सेल को सेलेक्ट करता हूँ और इसका नाम मैं दे देता हूँ टेबल। क्या नाम दे दिया? टेबल। एंटर किया। फिर आप सेलेक्ट करो, नेम मैनेजर में आओ और यहाँ पे इसका नाम मैं दे देता हूँ चेयर।
और फिर यहाँ पे आते हैं, हम यहाँ पे आए, हमने इसका नाम दे दिया साइड डेस्क। इसके बाद यहाँ पे आते हैं, इसका नाम हमने दिया क्लाइंट चेयर और किया एंटर। अब यहाँ पे जो हमारा पूरा डेटा है वो यहाँ पे क्रिएट हो गया है। क्रिएट होने के बाद दोबारा से समरी हम क्रिएट करने वाले हैं, तो हम व्हाट इफ एनालिसिस में जाएंगे, scenario manager पे क्लिक करेंगे, रेंज हमने क्रिएट कर रखी है, समरी पे क्लिक कर देते हैं और दोबारा से एक नया सिनेरियो क्रिएट कर लेते हैं। तो ये आ गया सिनेरियो और इस बार यहाँ पे जो सेल नेम्स लिख के आ रहे थे उसकी जगह यहाँ पे टेबल लिख के आ रहा है, चेयर लिख के आ रहा है, साइड डेस्क। इसमें जो भी डेटा आप लिखना चाहो अपने हिसाब से लिख सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आए, हमने यहाँ पे डाल दिया नॉर्मल, हम डाल देते हैं यहाँ पे market cost of office accessories, ठीक है। इस तरीके से हमने लिखा और हम एंटर कर देते हैं। तो यहाँ पे देखो ये लिख के आ गया। अब यहाँ पे अगर आप कुछ और शो करना चाहते हो तो वो लिख सकते हो, करंट वैल्यू में कुछ और शो करना चाहते हो वो लिख सकते हो। और फिर इसका प्रिंट आउट निकाल के या जिस फॉर्मेट में आप भेजना चाहो विया ईमेल या फिर विया हार्ड कॉपी आप इसे भेज सकते हो। तो इस तरीके से scenario manager का काम होता है, जिसमें आप अलग-अलग सिनेरियोज को शो कर सकते हो to the senior, to the supervisor या टू द टीम। अब व्हाट इफ एनालिसिस में ही बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की, जो कि है goal seek. जब आप इस पे लेके जाओगे तो कहेगा find the right input for the value you want. अब यहाँ पर राइट इनपुट क्या है, जैसे एग्जाम्पल के लिए समझ लो कि मान लो हम बुक्स का ट्रेड करते हैं और हमने बुक्स खरीदी, ठीक है, तो एक बुक का जो रेट है वो है साठ रुपए और मैं ये सोच के आ रखा हूं कि मेरे पास जो बजट है वो है लगभग चौबीस सौ रुपए का। तो यहाँ पे मुझे कितनी क्वांटिटी किताब की लेनी चाहिए जिसके हिसाब से मेरा चौबीस सौ रुपए पूरा का पूरा खत्म हो जाए। तो अब ये सोचना पड़ रहा है काफी ज्यादा। तो आप क्या कर सकते हो यहाँ पे, आप सिंपली यहाँ पे आओगे, आने के बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है व्हाट इफ एनालिसिस में goal seek का ऑप्शन। अभी पूछ रहा है सेट वैल्यू, तो सेट वैल्यू जो है मुझे किस वैल्यू को चेंज करना है, तो मुझे चेंज करना है इस वाली वैल्यू को। तो टू वैल्यू में मैंने यहाँ पे डाल दिया चौबीस सौ का बजट है हमारा, ये हमने डाल दिया। और बाय चेंजिंग सेल हमने डाला ये कि ये वाला सेल मुझे चेंज करना है। जैसे मैं ओके करता हूँ, यहाँ पे देखो कैलकुलेट करेगा और बताएगा कि अगर आप 40 क्वांटिटी लेते हो किताब की तो आपका जो पूरा बजट है वो यहाँ पे फिनिश हो जाएगा। अब इस प्रैक्टिकल को देख के आपको कुछ खास नहीं लगा होगा कि ये क्या मतलब, ये तो नॉर्मली मैथ से भी मैं कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकते हो। लेकिन अगर आपको goal seek के बारे में पता है तो अगर आप किसी होटल में काम कर रहे हो, होटल में कई बार क्या होता है कि हमें बिल बनाना होता है, कस्टमर के हिसाब से बिल बना दिया क्योंकि उन्हें ऑफिस से ज़्यादा पैसे चाहिए होते हैं। ये थोड़ी डार्क रियलिटी है बट ये जान लो। तो कई बार क्या होता है जो एम्प्लॉयज़ वगैरह हो गए वो जाते हैं ऑफिस की तरफ से कहीं पे वेकेशन पे गए या ऑफिस से रिलेटेड कहीं बाहर टूर पे गए काम से रिलेटेड, तो वो बोलते हैं होटल वालों को या किसी तरीके से कि आप मेरा इस तरीके से बिल सेट कर दो कि मेरा बिल इतने का बन जाए। तो उस केस में आप goal seek ऑप्शन का यूज कर सकते हो क्योंकि आपको प्रॉपर इनपुट वैल्यू तो पता नहीं, तो आपने वहां पे उसके हिसाब से कि इतना वैल्यू से चाहिए, मान लो उसे चाहिए चौबीस सौ का वैल्यू और कितना उसने दिन यहाँ पे रुका है या कितना उसने खाया है, कितना उसने पिया है, उस हिसाब से वहां पे आपने मेजरमेंट जैसे कि क्वांटिटी हमने डाली वैसे वहां पे डाल सकते हो। जब आप करोगे तब आप इस चीज का यूज समझ जाओगे। अब इसी के साथ एक प्रैक्टिस कर लेते हैं जहां पे अभी हमने क्वांटिटी देखी, अब मान लो हमें रेट देखना है।
अब यहाँ पे हमारे पास 120 क्वांटिटी है किताब की, हमारे पास किताब रखा हुआ है स्टॉक में और 120 पीसेस है और हमें उसको बेचना है लगभग, मान लो आप हमें उसको बेचना है छत्तीस सौ रुपए में, छत्तीस सौ रुपए में हमें सारी की सारी किताबें बेचनी है, तो मैं उसका क्या रेट फिट करूँ, अब ये कैसे करें? तो इसके लिए दोबारा यहाँ पे आते हैं, इसको सेलेक्ट किया, व्हाट इफ एनालिसिस में गए, गोल सिक पे क्लिक किया, तो सेट वैल्यू में हमने सेलेक्ट किया इस वाली वैल्यू को, मतलब इस वाले सेल को, और टू वैल्यू में मैं डाल देता हूँ कि छत्तीस सौ रुपए मुझे कमाने हैं इन सभी किताबों को बेच के। तो मैं इसका क्या रेट रखूं, मैं यहाँ पे आता हूँ, रेट को सेलेक्ट करता हूँ और करता हूँ ओके। जैसे मैं ओके करता हूँ देखो कैलकुलेट करेगा और वो बोल रहा है मुझसे अगर आप तीस रुपए का रेट रखते हो तो आप छत्तीस सौ रुपए में ये सारी की सारी किताबें जो है ये बेच सकते हो। सो आई होप कि दोस्तों ये वाले जो टर्म है वो आपको क्लियर हो गया होगा कि गोल सीक ऑप्शन का क्या यूज होता है। इसी के साथ मान लो कि आपको एक ही बार में मल्टीपल वैल्यूज निकालनी है, multiple values in the sense, तो मान लो जो हमारा रेट है वो है साठ रुपए, तो प्राइस जो है वो बैठ रहा है चौबीस सौ रुपए, ठीक है। तो यहाँ पे रेट अगर हमने एक सौ बीस रखा हुआ है तो यहाँ पे कितना बिल बैठेगा, या फिर एक सौ साठ है तो यहाँ पे बिल कितना बैठेगा, या फिर एक सौ चालीस है तो यहाँ पे बिल कितना बैठेगा। तो आप इस पूरी रेंज को सेलेक्ट करो और सबके इनपुट आपको एक ही बार में चाहिए इसके अकॉर्डिंग, जैसे साठ के हिसाब से चौबीस सौ आया है तो उसी हिसाब से आपको सबका निकालना है। तो आपने पूरी रेंज को सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम जाएंगे व्हाट इफ एनालिसिस में और डेटा टेबल पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे डेटा आप किसके बिहाफ पे ढूंढ रहे हो, तो बेसिकली हम डेटा ढूंढ किसके रहे हैं, इसके बिहाफ पे, मतलब कि इस कॉलम इनपुट के बिहाफ पे कि यहाँ क्या इनपुट होगा। तो मैंने बोला कि यहाँ पे जो इनपुट है रेट का वो है साठ रुपए ये, और मैंने किया ओके। जैसे मैं ओके करूंगा तो यहाँ पे सबके हिसाब से यहाँ पे जो प्राइस होना चाहिए वो यहाँ पे आ जाता है कि एक सौ बीस रुपए है तो कितना होगा, एक सौ साठ रुपए है तो कितना होगा, एक सौ चालीस है तो कितना होगा और दो सौ पचास है तो कितना आएगा। तो इस तरीके से जैसे आपने यहाँ पे देखा कि हम एक एक करके वैल्यू निकाल रहे थे, यहाँ पे हमने एक ही बार में सभी मल्टीपल वैल्यूज निकाल लिए। सो आई होप कि दोस्तों फोरकास्ट से रिलेटेड ये तीनों ऑप्शंस आपको क्लियर हो गए होंगे। अब जो forecast sheet होती है ये भी समझ लेते हैं, ये थोड़ा ज्यादा ईजी है, बस आपको ध्यान देना है। देखो फोरकास्ट एक्चुअल में होता क्या है, अब मान लो आप किसी कंपनी में वर्क करते हो और उस कंपनी का छह महीने का डेटा आपके सामने है। जैसे आप देख रहे हो कि पहले महीने का जो रेवेन्यू था वो था पैंतालीस हजार, दो महीने का पैंसठ हजार, तीन महीने का पचहत्तर हजार और चौथे महीने का इतना था, पांचवे का इतना, छठे का इतना। अब यहाँ पे देखो आपकी यहाँ से लेके यहाँ पे बढ़ा, फिर बढ़ा, लेकिन चौथे महीने में इसका जो रेवेन्यू है वो घट गया, पांचवें महीने में फिर बढ़ गया और छठे महीने में घट गया। तो होता क्या है, जब कोई कंपनी कहीं इन्वेस्टर के पास जाती है, किसी इन्वेस्टर के पास जाती है, तो उसे अपना जो रेवेन्यू है उसका फोरकास्ट रिपोर्ट दिखाना पड़ता है। मान लो जो डेटा आपके सामने है इस पे इन्वेस्टर बोल देता है कि आपका जो ये छह महीने का रेवेन्यू मॉडल है इसके हिसाब से हम क्या रेशियो ले सकते हैं कि सातवें महीने में आपका रेवेन्यू कहाँ तक जाएगा, आठवें में कहाँ तक जाएगा, नौवें में कहाँ तक जाएगा। तो उस केस में आप forecast sheet उनके सामने दे सकते हो। देखो मैं यहाँ पे इस रेंज को सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपल forecast sheet पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करना है क्रिएट। अब यहाँ पे देखो एक रिपोर्ट आपके सामने आती है, तो मैं यहाँ पे इस टेबल को थोड़ा सा डिजाइन कर देता हूँ ताकि आपको समझने में ज्यादा आसानी हो। और यहाँ पे हम आते हैं डिजाइन में और कोई सा भी एक पार्टिकुलर डिजाइन ले लेते हैं। इसको हम थोड़ा सा यहाँ पे एडिट कर देते हैं। ये हो गया एडिट यहाँ से। और इसका जो भी लेआउट आप रखना चाहते हो, आप यहाँ क्विक लेआउट में जाके, जैसे मान लो ये लेआउट चाहिए आपको या फिर ये लेआउट चाहिए, ये लेआउट चाहिए सपोज, तो जो भी लेआउट आपको पसंद है वो लेआउट आप यहाँ से रख सकते हैं। फिलहाल मुझे यहाँ पे ज्यादा बढ़िया लग रहा है ये वाला लेआउट, तो हम ये वाला लेआउट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद इसे थोड़ा सा यहाँ पे ड्रैग कर देते हैं। अब देखो यहाँ पे चीज को समझना, जरा ध्यान देना। यहाँ पे बेसिकली क्या बता रहा है हमें कि जो कंपनी है उसका छह महीने का रेशियो गया है इतना, और इसमें इसके अप एंड डाउन भी रहे, जैसे तीसरे महीने तक अप था लेकिन चौथे महीने में डाउन हुआ। तो ये जो रेशियो बता रहा है पॉजिटिव टर्म में कि सातवें महीने में जो इसका जो रेवेन्यू जा सकता है वो है इकसठ हजार एक सौ तेरह और आठवें महीने में जो जा सकता है वो है बासठ हजार सात सौ बासठ। इस तरीके से कि रेवेन्यू पॉजिटिव वे में है। लेकिन अगर हम इसके अलग पैरामीटर को देखें कि अगर ये मान लो कंपनी डूबती है, मतलब लोअर केस में जाती है, तो इसका रेवेन्यू जा सकता है चौबीस हजार, छब्बीस हजार। और अगर ये कंपनी अपर जाती है, मतलब राइज पकड़ती है, तो ये कंपनी जा सकती है संतानवे हजार या निन्यानवे हजार। तो यहाँ पे बेसिकली आप देखो पहले महीने का इतना, दूसरे महीने में कंपनी उठी, तीसरे महीने में और उठी, चौथे महीने में कंपनी हो गई डाउन, पाँचवें महीने में कंपनी गई अप, छठे महीने में कंपनी हुई डाउन। फिर अगर हम एक पैरेलल वे लेके चले तो ये रेशियो हो गया जो कि ये वाला है, ठीक है। और अगर हम अपर बिहाफ पे लेके चले तो ये वाला पोर्शन है जो येलो वाला है, और अगर डाउन बिहाफ पे देखें तो ये वाला पोर्शन है। तो इस तरीके से एक फोरकास्ट रिपोर्ट क्रिएट की जाती है जो कि आप सीनियर या सुपरवाइजर के सामने रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि कंपनी का जो मॉडल है उसके हिसाब से कंपनी का रेवेन्यू स्कोर अप लेवल पे या डाउन लेवल पे कैसा जा सकता है। यही मेन काम होता है फोरकास्ट रिपोर्ट का। अब यहाँ पे गाइस सब कुछ हो चुका है फिनिश। थोड़ा सा ये समझ लेते हैं जो कि है आउटलाइन फॉर्मेट। बेसिकली यहाँ पे क्या है, अगर मैं बात करूँ जो आपका डेटा है, इसमें आप देख रहे हो कि आपके पास डेटा है बिहार स्टेट का भी, दिल्ली का भी, पंजाब का भी और उत्तर प्रदेश का भी। मान लो आपको यहाँ पे डेटा को हाइड करके रखना है या ग्रुप करके रखना है, तो आप उस केस में क्या कर सकते हो, जैसे एग्जाम्पल के लिए ये डेटा है हमारे पास उत्तर प्रदेश का, मैंने इसको सेलेक्ट किया और मैं इसको कर देता हूँ ग्रुप, और मैंने क्या बोला कि ये जो रोज है, जितने भी रोज है मुझे इनको ग्रुप करना है, मैंने किया ओके। तो अब ये जितना उत्तर प्रदेश का डेटा है वो एक ग्रुप में कन्वर्ट हो गया है। अगर मैं यहाँ माइनस पे क्लिक करूँगा तो उत्तर प्रदेश का डेटा यहाँ पे गायब हो जाएगा और मैं प्लस पे क्लिक करूँगा तो उत्तर प्रदेश का डेटा यहाँ पे आ जाएगा। तो जब हमारे पास एक बड़ा डेटा होता है, जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हो, अगर हमारे पास एक लार्ज नंबर ऑफ डेटा है और उस डेटा को मैं इजिली देखना चाहता हूँ, व्यू करना चाहता हूँ, तो उस केस में हम ग्रुप या अनग्रुप का यूज करते हैं। जैसे भी मुझे इस पे से ग्रुप हटाना है तो मैं यहाँ पे गया और मैंने क्या कर दिया, अनग्रुप, तो वो ग्रुप हट गया और मैंने क्या किया, ओके, तो ये पहले की तरह हो गया नॉर्मल। लेकिन अगर मैं चाह रहा हूँ बिहार की जो डेटा है इनको मैं एक कैटेगरी में रख दूं, तो मैं क्या करूँगा, इसे ग्रुप कर दूँगा। इसके अलावा एक और यूज देखो यहाँ पे, जैसे सब टोटल है, आप पूरी रेंज को सेलेक्ट करो इस तरीके से, ये आपका पूरा डेटा हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद मैं जाता हूँ सब टोटल पे, और सब टोटल किसको करना है, मुझे सेल को करना है, और किसके बिहाफ पे करना है, स्टेट के बिहाफ पे करना है, क्योंकि स्टेट हमारे अलग अलग पैरामीटर है, बिहार, दिल्ली, पंजाब, ये सब। तो आप स्टेट के बिहाफ पे इसको सब टोटल करना चाहते हो। मैंने किया सेल्स और मैं कर देता हूँ ओके। अब यहाँ पे देखो ऑटोमेटिकली ये सब क्या हो गया, आपस में ग्रुप हो गए। देखो यहाँ पे ध्यान दो, ये सब यहाँ से लेके यहाँ तक एक ग्रुप हो गया बिहार का, और बिहार का टोटल सेल आ गया यहाँ पे। यहाँ से लेके महेश से लेके दिनेश तक ये है दिल्ली का डेटा, और ये आ गया दिल्ली का डेटा एक जगह, ये डेटा है पंजाब का, ये आ गया एक जगह, और ये हो गया एक जगह, और यहाँ पे ग्रैंड टोटल वगैरह इस तरीके से प्रॉपर रिपोर्ट सब टोटल के साथ आपके सामने क्रिएट हो गई। अब अगर मैं इस माइनस पे क्लिक करूंगा तो उसका डेटा गायब, अगर मैं इस माइनस पे क्लिक करूंगा तो उसका डेटा गायब, अगर मैंने इस माइनस पे क्लिक किया तो ये डेटा गायब, और इस पे क्लिक किया तो ये डेटा गायब। तो अब यहाँ पे डेटा कितने कॉम्पैक्ट वे में आ गया, आपको इतना सब कुछ देखने की जरूरत नहीं है। सीनियर ने पूछा कि भाई बिहार में कितना हुआ है, तो बिहार में इतना हुआ है, दिल्ली में इतना हुआ है, पंजाब में इतना, उत्तर प्रदेश में इतना, और ये हो गया ग्रैंड टोटल। अगर आपसे पूछता है कि बिहार में किस किस ने कितना सेल किया है, आप सिंपली इस पे क्लिक करो, ये आ गया बिहार का पूरा डेटा। आप सिंपली इस पे क्लिक करो, ये आ गया दिल्ली का डेटा। तो इस तरीके से आप इसका यूज कर सकते हो। आपको यहाँ पे हाइड डिटेल करनी है तो हाइड कर दिया, शो डिटेल करना है तो शो डिटेल कर दिया। सो आई होप कि दोस्तों डेटा टाइप से रिलेटेड जो कंप्लीट ट्यूटोरियल था ये आपको पसंद आया हो, और आई होप कि जितनी भी मैंने कोशिश की है आपको सब चीज समझाने की, वो पॉइंट टू पॉइंट आपको समझ में आया हो। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.